Good morning friends. Today we are going to learn E.V.S Environmental Study. Open page number 81. Write today's date and day. Today we are going to learn chapter number 16, Substances that float, Sink or mixed. ऐसे पदार्थ जो पानी में तैरते हैं, डूब जाते हैं या घुल जाते हैं, तो इन ऐसे पदार्थों के बारे में आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। रीडिंग स्टार्ट करते हैं। Water, a wonderful liquid. In nature water is found in three different forms, solid, liquid and gas. Ice and snow are solid form of water. Rain, water we drink, dew and mist are liquid forms. Steam, also called water vapor, is the gaseous form of water. प्रकृति में पानी तीन रूपों में पाया जाता है। सॉलिड मीन्स ठोस, लिक्विड मीन्स तरल और गैस मीन्स हवा के रूप में। Ice and snow are the solid form. बर्फ़ जो है इसका सॉलिड फॉर्म है। बारिश, पीने वाला पानी, ड्यू मीन्स ओस और मिस्ट जो है धुंध, ये पानी के लिक्विड फॉर्म है। Steam also called water vapours is the gaseous form of water. भाप के रूप में, मतलब पानी वाष्प के रूप में जब होता है तो ये इसका गैस, गैसी फॉर्म होता है। When we heat water in a pan or kettle, it turns into steam. We can see the steam com- coming out the pan and kettle. The steam gets mixed with air and becomes invisible. जब हम किसी बर्तन में या केटली में पानी को गर्म करते हैं तो वो भाप में बदल जाता है। आपने इसे देखा होगा कि जब आप किसी चीज़ में पानी गर्म करते हैं तो उसमें से भाप निकलती है, स्टीम निकलती है, है ना। और जब ये भाप हवा के साथ मिक्स होती है तो इनविजिबल हो जाती, गायब हो जाती है, अदृश्य हो जाती है। Everything is made up of minute particles called molecules. Water is also made up of many molecules. When we put some water in a bowl in the freezer of a refrigerator, it changes into ice. Ice takes more place than water. The mass or weight of ice is less than the same amount of water.
प्रत्येक चीज़ जो होती है कुछ कणों से मिलकर बनी होती है, जिन्हें कि मॉलिक्यूल्स अणु कहा जाता है। पानी भी ढेर सारे मॉलिक्यूल्स से मिलकर बना होता है। जब हम पानी को एक बाउल में रखकर रेफ्रिजरेटर में के फ्रीज़र में रखते हैं तो वो क्या होता है, बर्फ़ में चेंज हो जाता है, है ना। और बर्फ़ जो होता है वो पानी से ज़्यादा जगह लेता है। The mass और वेट मीन्स बर्फ़ का द्रव्यमान या वजन जो होता है वो सेम अमाउंट के वाटर से कम होता है। अभी देखते हैं डेंसिटी। डेंसिटी मीन्स उसका घनत्व क्या है। Every substance has density. The mass per unit volume of a body is called its density. प्रत्येक पदार्थ का एक घनत्व होता है। किसी निकाय के पर यूनिट वॉल्यूम का जो द्रव्यमान होगा वो उसकी डेंसिटी कहलाता है। The mass of substance is the matter contained in it. किसी भी चीज़ का जो द्रव्यमान होता है वो उस पदार्थ का पूरी मात्रा होती है, है ना। The volume of the substance is the space occupied by it. और किसी भी पदार्थ का वॉल्यूम मीन्स उसका आयतन क्या होता है, उसके द्वारा घेरा गया जो स्पेस होगा वो उसका वॉल्यूम कहलाता है, आयतन कहलाता है। The more density of the substance the greater will be the number of molecules per unit volume. किसी पदार्थ की डेंसिटी जितनी ज़्यादा होगी वह उसमें उपस्थित पर यूनिट वॉल्यूम मॉलिक्यूल्स की संख्या भी उतनी ही ज़्यादा होगी। फ्लोटिंग एंड सिंकिंग माने तैरना और डूबना। We have read that ice cubes float on water. हम पहले पढ़ चुके हैं कि जो बर्फ़ की क्यूब्स होती हैं वो पानी में ऊपर तैरती हैं। Ice is less dense than water. जिसका जो डेंस होती है, घनत्व होता है, वो पानी से कम होता है। This is the reason why it floats. और यही कारण है कि ये पानी में तैरता है। If we drop a some pebble in water it sink in it. This is because the pebble is more dense than water. यदि हम ए, पानी में एक कंकड़ पत्थर कुछ भी डालते हैं तो वो पानी में डूब जाता है। क्यों? क्योंकि इसका जो घनत्व होता है, उसकी जो डेंसिटी होती है वो पानी से ज़्यादा होती है।
If we place a stone in a glass full of water, some water splash out of the glass. This shows that the stone displaced, uh, some water. The stone is pushed by water. Um, water exerts some upward force on the stone. This upward force is called upthrust or poethes, uh, buoyancy, boy, uh, sorry, boy, buoyancy. If the weight or mass or body is less or equal to the upthrust, the body will float on water, otherwise it will sink. यहाँ ये बता रहे हैं कि यदि आप एक भरे हुए ग्लास, पानी से भरे हुए ग्लास में यदि एक स्टोन, एक पत्थर डालते हैं तो पानी ग्लास में से कुछ पानी बाहर गिर जाता है, है ना। क्या करते, ये ऐसा क्यों होता है कि यह दर्शाता है कि पत्थर जो है वो पानी को विस्थापित कर रहा है, वहाँ से हटा रहा है, है ना। तो स्टोन जो होता है वो पानी को पुश करता है, तो पानी क्या करता है, बाहर की तरफ आ जाता है। इस प्रकार का जो फोर्स लगता है उसको अपथ्रस्ट या वॉयंसी कहा जाता है। यदि वेट और mass of body is less और इक्वल टू the upthrust, यदि किसी भी निकाय का वजन या उसका द्रव्यमान उसके अपथ्रस्ट मीन्स जो उसका उछाल है उसके बराबर होता है, तो the body will float on water, तो जो वस्तु होगी वो पानी के ऊपर तैरने लगेगी, अदरवाइज इट विल Sink, और या अन्यथा वह डूब जाएगी। Swimming tubes are made of an special material called polystyrene. It is a soft and lightweight material. Its density is less than, uh, that of water. That is why it is used to make swimming tubes. People learn to swim, uh, with the help of these tubes. The tube help non-swimmers to keep afloat to and are used to save people from drowning. जो स्विमिंग ट्यूब हों, देखे होंगे आपने, वो किस चीज़ से बने होते हैं? पॉलिस्ट्रीन से। ये काफ़ी हल्का और लाइट वेटेड, सॉफ्ट और लाइट वेटेड मटेरियल होता है। इसकी डेंसिटी जो है, जो है वो पानी से कम होती है और इस कारण से ये, यही कारण है कि ये पानी की सतह पर तैरते रहते हैं, डूबते नहीं हैं। और जो स्विमिंग ट्यूब्स होते हैं वो इसी से, पॉलिस्ट्रीन से बनाए जाते हैं। जिन लोगों को स्विमिंग सीखना होती है वो इस ट्यूब का यूज़ करते हैं, उसकी हेल्प लेते हैं। और इनकी मदद से जो नॉन स्विमर्स होते हैं वो ऊपरी सतह पर तैरते रहते हैं और इनकी हेल्प से ही हम डूबने वाले व्यक्तियों को भी बचाते हैं। अब देखते हैं substance that mixed in water, ऐसे पदार्थ जो पानी में मिक्स्ड हो जाते हैं, घुल जाते हैं। Water has an ability to dissolve many things in it. पानी में ऐसी क्षमता होती है कि वो अपने आप में कई चीज़ों को घोल लेता है। A solid substance is said to be dissolve in water if it completely absorb in the liquid. कुछ ऐसे सॉलिड सब्सटेंस हैं जो कि पानी में पूरी तरह से घुल जाते हैं। Some substance dissolve in water quickly. कुछ सब्सटेंस ऐसे होते हैं जो पानी में बहुत तेज़ी से घुल जाते हैं। For example common salt and sugar dissolve in water readily. जैसे कि सा, जो सामान्य नमक है और शक्कर है ये पानी में बहुत तेज़ी से घुल जाते हैं। If we add some common salt in a glass of water the salt disappear, the salt and water mixed together to form a solution. जब हम किसी एक ग्लास पानी में कुछ नमक डालते हैं तो वो उसमें घुल जाता है और गायब हो जाता है, है ना। इस प्रकार से नमक और पानी जो है एक दूसरे को में घुलकर एक सॉल्यूशन बनाते हैं, घोल बनाते हैं। So the salt is no longer visible and a salt solution is formed. इस प्रकार से पान नमक जो होता है वो पानी में दिखाई नहीं देता है, है ना, और एक घोल बन जाता है। Similarly when sugar is dissolve in water we get sugar solution. इसी प्रकार से जब हम पानी में शक्कर को घोलते हैं तो वो पानी में घुल जाती है और एक घोल बनाती है। But if we try to dissolve sand in it the sand does not dissolve, the sand settle down at the bottom of the glass. पर यदि हम पानी में रेत को घोलने की कोशिश करते हैं तो वह नहीं घुलती और ग्लास के निचली नीचे की जो सतह होती है बॉटम में जाकर वो बैठ जाती है। The ability of substance to dissolve in a liquid is called its solubility. किसी भी पदार्थ का घुलना वो क्या कहलाता है, उसकी घुलनशीलता।
Solubility. Salt and sugar dissolve in water, they are called soluble substance. नमक और शुगर जो है, शक्कर, ये पानी में घुलनशील होते हैं, इसलिए इन्हें सॉल्यूबल सब्सटेंस कहा जाता है। Substance like sand do not dissolve in water are called insoluble substance. और ऐसे पदार्थ जो जैसे कि रेत जो पानी में नहीं घुलते हैं उन्हें इनसॉल्यूबल सब्सटेंस कहा जाता है। Likewise milk and water mixed readily, they are called miscible liquid. और जैसा कि दूध और पानी आपस में घुल जाते हैं, इस कारण से इन्हें मिस्क्राइबल लिक्विड्स कहा जाता है। हालाँकि liquids like oil and water do not mix, तेल और पानी आपस में मिक्स नहीं होते हैं, तो they are called immiscible liquids. और इस प्रकार के लिक्विड मीन्स तेल और पानी, इन्हें मिस्क्राइबल लिक्विड्स कहा जाता है। Some gases mixed with water too, कुछ गैसें भी पानी में मिक्स हो जाती हैं। For example soft drinks have dissolve carbon dioxide gas. When we open a soda water bottle, the dissolve gas escapes in the form of bubbles. कुछ गैसें जो होती हैं वो भी पानी में घुल जाती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल सॉफ्ट ड्रिंक में कार्बन डाइऑक्साइड गैस डिज़ोल्व घुली हुई होती है। जब हम सोडा पानी की बॉटल को ओपन करते हैं तो उसके उसमें से बबल के रूप में जो है गैसेस बाहर निकलती हैं, है ना। As water can dissolve most solids, liquids and gases, it is called a universal solvent. इस प्रकार हम देखते हैं कि पानी में सॉलिड, लिक्विड और गैस सभी को डिसॉल्व करने की, घोलने की क्षमता होती है। इस कारण से इसे यूनिवर्सल सॉल्वेंट भी कहा जाता है। Substance dissolve faster on stirring और हीटिंग द वाटर. जब पानी को गर्म किया जाता है तो ये सब्सटेंस और तेज़ी से डिसॉल्व होते हैं। However the solubility of gases decrease on heating. हालाँकि गर्म करने पर गैसों, गैसेस जो होती हैं उनकी सॉल्युबिलिटी कम हो जाती है।
मेजरिंग लिक्विड्स, अब जो लिक्विड होते हैं उन्हें कैसे मापा जाता है। We observe that the milkman measures milk in a vessel marked with numbers. हमने ध्यान दिया होगा कि जो हमारे यहाँ दूध देने वाले भैया आते हैं वो जिस वेसल मतलब जिस बर्तन से दूध नापते हैं उस पर कुछ नंबर लिखे होते हैं। इस प्रकार का ये होती है नापने का एक बर्तन। This numbers indicates how much milk the vessel contains. और ये नंबर यह दर्शाते हैं कि उस बर्तन में कितना दूध है। Liquids do not have a definite shape. किसी कोई भी लिक्विड जो होते हैं उसका कोई एक निश्चित आकार नहीं होता है। Liquids take the shape of the container in which they are kept. जिस भी बर्तन में लिक्विड को रखा जाता है वह उसी का शेप ले लेते हैं। They have a definite volume और इनकी एक निश्चित मात्रा होती है। Liquids are measured by volume और इनकी मात्रा के आधार पर ही इन्हें नापा जाता है। One unit of volume is a litre. One litre has one thousand millilitres. तो इस प्रकार से ये यूनिट बताई गई है कि एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर्स होते हैं या one thousand litres equals to one kilo litre. ठीक है, तो ये इस प्रकार से हम लिक्विड्स को मेज़र कर सकते हैं। चलिए अब हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। Okay, thank you.